हेलो एवरीवन, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? तो आज दिन है मंगलवार और तारीख है शायद तेईस है आज। तो मैं अभी ब्लॉग शुरू कर रही हूँ अपना। वैसे आज मेरी तबीयत ठीक नहीं थी क्योंकि आज सुबह से पता नहीं क्या हो रहा है, मुझे सर में दर्द और हाथ पैरों में दर्द अजीब सा लग रहा है। पर ब्लॉग तो मुझे डालना था क्योंकि कल भी मैं कोई ब्लॉग नहीं डाल पाई थी। कल और आज भी बहुत लेट हो गई थी डालने को। लेट क्या मतलब वीडियो बार बार सुबह ही लगाई थी मैंने, छः बजे करीब लगाई थी अपलोडिंग पे, तो उस बार बार मतलब अपलोडिंग से हट जा रही थी, बार बार हट जा रही थी। तो अभी जाके वो दोपहर में फिर से मैंने ट्राई किया, दो तीन बार तो वो हट गई थी, तो दोपहर में ट्राई किया तब जाके वो हो पाई है। तो अभी दो ढाई बजे करीब गई है वो वीडियो और लेट हो गई। तो मैंने कहा नहीं है बस ऐसा नहीं, कंटिन्यू तो मुझे रहना पड़ेगा। तो आज भी मैं वीडियो थोड़ा तो बनाऊंगी कुछ ना कुछ। पर देखिए अभी भी मैं ना रजाई में बैठी हुई हूँ, मुझे लग रहा था थोड़ी सी देर आराम कर लूँगी तो मैं ठीक रहूँगी। तो शाम को देखती हूँ, शायद मेरा आज मन है, मेरा मन नहीं मतलब बच्चों का मन है कि इडली बनाऊँ मैं, इडली सांभर चटनी बनाऊँगी। अगर तबीयत ठीक रही तो मैं सोच रही हूँ बनाने का, और नहीं तो फिर देखते क्या बनेगा। और मैं अभी थोड़ी देर लेट लूँगी तो ठीक हो जाऊँगी, थोड़ी मतलब गोली लेके टैबलेट लेके लेटूँगी, उसके बाद मुझे फिर तब कुछ काम करूँगी। तो चलिए थोड़ी देर बाद मिलती हूँ आप लोगों से, थोड़ी देर एक, एक गोली लेके फिर, ठीक है ना, तब तक के लिए बाय बाय। तो थोड़ी देर मुझे आराम मिल गया था तो मैं आई किचन में और मैंने चाय बनाया। और फिर उसके बाद मुझे याद आया कि गरम मसाला मुझे पीसना है क्योंकि वो ख़त्म होने वाला है, बस थोड़ा ही सा बचा था। तो मैंने कहा इसको मैं पीस लेती हूँ। तो मैं साबुत ही मंगा के पीसती हूँ गरम मसाले को, और यहाँ मैंने इसको पीस लिया है। तो मैं ना थोड़ा मोटा रखती हूँ गरम मसाला, मुझे अच्छा लगता है थोड़ा दिखे सब्जी में। तो बस इसको पीस लिया था। फिर उसके बाद मैंने साफ़ किए थे बर्तन, क्योंकि यही मैंने बताया था ऐसे तबीयत ठीक नहीं थी तो मैंने खाना बना के मैं बस लेट ही गई थी, बर्तन वगैरह साफ़ नहीं किए थे मैंने। तो मुझे थोड़ा सा आराम लगा तो फिर मैंने बर्तन वगैरह को साफ़ किया। तो बस फिर मैं साथ के साथ लग गई थी बनाने के लिए, इडली वगैरह मुझे बनानी थी। तो यहाँ पे मैंने अरहर की दाल ली है, उसको मैंने धो लिया है पहले ही, और धो के बस कुकर में चढ़ा रही हूँ, और सब्जियों को भी काट लिया था। तो इसकी रेसिपी मैं सांभर की डिटेल में नहीं शेयर कर रही हूँ क्योंकि मैंने कर चुकी हूँ इसकी रेसिपी शेयर आपके साथ पहले वीडियो में, जिसमें मैंने सांभर बड़ा बनाया था। तो बस यहाँ पर टमाटर सब्जी सब कुछ डाल दिया है मैंने, हल्दी और नमक डाल के, और थोड़ा सा मैं ऑयल की बूंद भी डालूँगी इसमें, सरसों के तेल की या घी कुछ भी, जिससे कि दाल उफने की नहीं। और छोटे कुकर में मैंने इसलिए रखा है कि छोटे कुकर में अच्छे से हमारी दाल, मतलब इसके लिए हमें मैश चाहिए ना दाल, बिल्कुल एकदम घुटी हुई जैसी। तो यहाँ पे हम रख देते हैं इसको गैस पे।
दाल बनेगी तब तक ये मतलब हमारी सांभर की दाल तैयार होगी, तब तक हम तैयारी कर लेते हैं इडली का जो बैटर तैयार करना है उसके लिए। तो यहाँ पे मैं आज रवा इडली बना रही हूँ, सूजी की इडली। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे आधा किलो सूजी ली है, पाँच सौ ग्राम सूजी, और एक कटोरी मैंने दही लिया है। ये फ्रेश दही है घर का, अगर खट्टा हो तो और अच्छा है, इसके लिए खट्टा दही थोड़ा सही रहता है, तो वो ले लेंगे और उसको मिक्स करके इसमें हम पानी डालेंगे। अब इसके बाद जो जितना हमें पानी लगेगा तो वो हम पानी लेंगे इसके बाद में। तो यहाँ पे मैं पानी ले ले रही हूँ क्योंकि इसका बैटर हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है। अभी तो हम पानी इसमें ठीक डाल देंगे क्योंकि सूजी जो है फूलेगी, हमें इसको फूलने के लिए भी रखना है पंद्रह बीस मिनट के लिए, आधा घंटा भी हो सकता है। तो मैंने इसीलिए मतलब बर्तन साफ़ करने के बाद तुरंत मैं लगी गई थी क्योंकि इन चीज़ों में टाइम बहुत लग जाता है बनाने में। तो यहाँ पे हम सूजी को घोल लेंगे। तो मैं इसमें भी नमक नहीं डालूँगी क्योंकि अभी ये सूजी फूलेगी तो फिर नमक मैं जब बिल्कुल बनाने को होती हूँ ना तैयारी करने के लिए तभी मैं इसमें डालती हूँ। तो इसको हम घोल के और इसमें थोड़ा सा पानी मैं और डाल दूँगी जिससे कि सूजी फूले तो अच्छे से फूल जाए, एकदम सूख ना जाए बिल्कुल। तो यहाँ देखिए इस तरह से मैंने इसको घोल लिया है और इसको घोल करके अच्छे से घोल देंगे जिससे गुठली वगैरह ना रह जाए बिल्कुल भी। तो ये देखिए इस तरह से मैंने रखा है इतना इसको। जब हमारी ये बैटर पूरा तैयार होगा ना तो इसी तरह से कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इस बैटर की। तो तो हम इसे बस अब ढक कर के रख देंगे प्लेट से। पंद्रह से बीस मिनट कम से कम तो होने चाहिए इसके लिए। तो अब यहाँ पे तैयारी कर लेते हैं हम चटनी बनाने की, नारियल की चटनी। तो यहाँ पे मैंने कच्चा हरा नारियल होता है वो लिया है, इसको टुकड़ों में काट लिया है। एक हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया है। और ये मैंने चने की दाल ली थी, दो चम्मच इसको भिगो के रख दिया था, मतलब गला दिया है बिल्कुल, दो तीन घंटे पहले गला दिया था मैंने, तो अच्छे से गल गई है। और इसके छौंक के लिए जो होती है बघार बोलते हैं, उसके लिए मैंने लाल सूखी हरी मिर्च, करी पत्ता और राई ली है। तो बस इसको हम पहले पीस लेते हैं चटनी को। तो इसको मैंने छोटे टुकड़ों में इसलिए काट लिया है कि आसानी से पिस जाएगी। और बहुत मतलब लोग ना इसका छिलका भी उतार देते हैं नारियल का, तो वो आपके ऊपर है, मैं नहीं निकालती, क्या निकालना, घर में ही तो खाना है कौन सा हमको, तो अच्छा भी लगता है, कोई बुरा नहीं लगता। तो यहाँ पे मैंने ये ले लिया है और दाल भी इसी में डाल दी है। और ये मैं हरी मिर्च को भी काट के डाल दूँगी। इसमें मुझे अदरक का टेस्ट इतना अच्छा लगता है ना इस चटनी में, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, तो मैं ज़रूर डालती हूँ अदरक। आप इस चीज़ों को स्किप भी कर सकते हो अगर नहीं डालना चाहते, हरी मिर्च नहीं डालना चाहते तो मत डालिए, बट अच्छा लगता है। पर इसमें नमक भी डाल दूँगी मैं इसी टाइम में। और इसको हम थोड़ा सा पानी डाल के, अभी ज़्यादा नहीं डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी डाल के, इसको एकदम हम पानी डाल देंगे ना तो ये पिस नहीं पाएगा अच्छे से, तो इसको थोड़ा सा पानी डाल के हम पीस लेंगे। तो यहाँ देखिए पिस गया है, मतलब थोड़ा सा पिसा है, दरदरा हो गया है। तो यहाँ पे मैंने आधी सी कटोरी, छोटी कटोरी दही लिया है। ये दही बिल्कुल फ्रेश है, खट्टा नहीं है जैसा कि मैंने उसके लिए लिया था।
तो इसमें मैं दही डाल दूँगी। इससे हमारी चटनी चटनी का फ्लेवर जो है टेस्ट बहुत ही प्यारा आएगा अच्छा आएगा। तो इसको हम फिर पीस लेंगे। तो ये देखिए चटनी हमारी पिस चुकी है, बहुत ही अच्छी मतलब बनी है। तो इसको हम खला लेते हैं और अभी इसके करेंगे हम छोंक की तैयारी। एकदम अच्छी पिसी है, एकदम पता है नारियल की चटनी में क्या होता है, एकदम हम खाली नारियल की बनाते हैं तो उसमें अच्छे से नारियल पिस नहीं पाता तो हम चने की दाल या मूंगफली दाना भी हम ले सकते हैं, अगर आप लेना चाहें तो। मूंगफली दाने को भून करके ले लीजिए साथ में तो उससे चटनी की जो कंसिस्टेंसी होती है बड़ी अच्छी आ जाती है, एकदम क्रीमी फ्लेवर जैसी चटनी बन जाती है हमारी। तो ये देखिए यहाँ पे बस मैं अब छौंकी कर रही हूँ तैयारी, जो चटनी में मुझे लगाना है ऊपर से। तो बस इस पर मैंने लिया है सरसों का ऑयल, वो गर्म हो चुका है। यहाँ पे मैंने राई डाली है और दो लाल मिर्च डाली है सूखी वाली और करी पत्ते डाले हैं। तो बस इसको मैंने गैस को ना बंद कर दिया था क्योंकि मेरा ऑयल ज़्यादा गर्म हो चुका था, तो इसलिए अभी मैं दोबारा से गैस ऑन कर ले रही हूँ। और ये हमारा हो चुका है। पत्ते हमें ज़्यादा नहीं जलाने हैं क्योंकि जलने के बाद तो फिर कोई उसका टेस्ट ही नहीं रहता बिल्कुल। तो देखिए मतलब राई तड़क जानी चाहिए अच्छे से। तो ये हो गई है और मैं इसको इसी पर डाल दूँगी। इसी से हमारी चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा बनता है। और ये सांभर और चटनी, ढोकला, इन चीज़ों में करी पत्ता का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। बिना इसके मुझे नहीं समझ में आता बनाना, इनका टेस्ट करी पत्ता ज़रूर अच्छा होना चाहिए, पर नहीं है तो कोई बात नहीं है इसका तो हम तो यहाँ पे मैं सांभर को छोंकने की तैयारी कर रही हूँ। कढ़ाई में मैंने ऑयल लिया है, राई और दो लाल मिर्च सूखी और करी पत्ते इसमें भी डाले हैं मैंने। और इसको हम तड़कने के बाद इसमें हम डालेंगे फिर प्याज, जो जिसको मैंने बारीक काट करके रखा हुआ है प्याज को। प्याज स्किप भी कर सकते हैं आप नहीं खाते तो। और हींग डाला है तो हींग इसमें बहुत अच्छा टेस्ट देती है सांभर में। अगर आप चाहें तो बाद में थोड़ा सा ऊपर से घोल के भी हींग को डाल सकते हैं और नुकसान भी नहीं करती बिल्कुल। तो यहाँ पे मैंने प्याज को डाल दिया, प्याज हमारी अच्छे से भुन गई है, आ, मतलब कैसी होती है वो हो गई है। <laughs> तो यहाँ पे मैंने वो डाली है धनिया पाउडर और लाल मिर्ची पाउडर। हल्दी मैंने डाल चुकी हूँ इसलिए नहीं, यहाँ पे पता है मैं जलने से बच गई थी एकदम से मुझसे, मैं ध्यान दिया नहीं और एकदम से वो खला दिया मैंने सांभर को, हो चुका था इसलिए। तो ये आप गलती कभी ना करें, बड़े आराम से थोड़ा थोड़ा करके डालें। मैंने एकदम से पलट दिया था तो यहाँ मेरा हाथ जलने से बच गया था, थोड़ा सा चल तो गया था। तो बस वहाँ मैंने ना इसकी कैमरे की लाइट को थोड़ा ऑफ़ किया है, उस कलर अच्छा नहीं आ रहा था। अब ये कलर इसका नेचुरल है। तो यहाँ पे मैंने एम डी एच का जो सांभर मसाला होता है वो लिया है, आप कोई भी ले सकते हैं ब्रांड का। तो यहाँ पे मैंने इसको डाला है, बाकी मैंने और कुछ भी नहीं डाला इसमें। और हाँ, नमक मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि जब पानी और डाला है मैंने तो जब उसी के अकॉर्डिंग रखा था, अब पानी और डाला है तो मैं नमक और डाल दूँगी। और यहाँ पे मैंने इमली का पल्प भी डाला है, जो इमली का जो गूदा होता है उसको भिगो के रख दिया था, उसी से तो टेस्ट आता है सांभर वाला खट्टा खट्टा। तो और मैंने इसमें हरा धनिया डाल दिया है। तो ये मैंने खलाली सांभर के एकदम बढ़िया कलर आया ना सांभर का। अब कर लेते हैं इडली की तैयारी। तो सांभर का मैंने इसलिए नहीं डिटेल में दिखाया, मैं बना चुकी थी इसलिए। तो यह इडली देखिए हमारी फूल चुकी है, सूजी खूब अच्छे से फूल गई है। तो बस यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी और डालूँगी क्योंकि हमें इतना गाढ़ा नहीं रखना है इडली के लिए। इसमें थोड़ा पानी करके और हम अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। तो और अब मैं इसमें डाल दूँगी नमक, जितना हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग रखना है, ज़्यादा नमक नहीं चाहिए हिसाब से। तो और हम इसमें पानी डाल देंगे जिससे कि हमारी मतलब जितना हमें इसकी बैटर चाहिए हो है ना, उतना हम पानी धीरे धीरे करके डालते जाएंगे, एक संग नहीं डालेंगे। आप इसमें जो हरा हरा देख रहे हो ना, ये करी पत्ता गिर गया था, मैंने निकाला नहीं है, कोई वो नहीं पड़ता फ़र्क, अच्छा लगता है ये तो। तो इसको हम देखिए इस तरह से हमारी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए इडली के बैटर की। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से एकदम परफेक्ट इडली बनी थी मेरी। ये देखिए बिल्कुल पतला नहीं रखना है हमें, इसको पतला नहीं करना है, धीरे धीरे पानी डालेंगे उस गलने के बाद सूजी को। एकदम पानी डाल देंगे तो पतला गाढ़ा हो जाएगा, तो इसलिए हिसाब से रखिए। तो अब मैं क्या करूँगी, मुझे जितनी अभी इडली बनानी है एक बार में मेरे जितने जो इडली के सांचों में आ जाए उतना मैं ले लूँगी, और वो मैंने बचा लिया है। ये भी मुझसे ज़्यादा ही हो गया था। तो यहाँ पे मैं अब डाल दूँगी इसमें बिल्कुल बनाते टाइम में इनो। एक पैकेट मैंने इनो डाला है। मैं पैकेट का हिसाब मुझे ज़्यादा सही लगता है कि एक पैकेट का हिसाब इसमें मुझे ठीक लगा। इसे मैंने आधा किलो सूजी लिया था तो मेरे आधा किलो सूजी में ये ज़्यादा हो गया है, तीन बार मतलब बन गए थे नौ नौ इडली। तो इसको मैं सांचों में पहले से ऑयल ग्रीस करके रखा हुआ है। तो यहाँ पे मैं इनको इसमें भर के टैप करके अच्छे से इससे कि सेट हो जाएं। और यहाँ पे मैंने यहाँ पहले से ही रखा हुआ था इडली स्टैंड, उसमें मैंने इनको रख दिया है। और इसको ढक करके हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए पकने देंगे धीरे धीरे, मतलब ज़्यादा गैस तेज़ नहीं रखनी है हमें। तो ये देखिए यहाँ पे हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो हमारी ये मतलब इडली खूब अच्छे से फूल रही हैं। मैं देख रही थी कि मतलब खोल के फूल रही है कि नहीं, तो फूल रही है इडली अच्छे से। तो मेरा आधी किलो में ना नौ नौ छोट नीचे वाले में मैं नहीं बनाती हूँ क्योंकि वहाँ पानी पानी सा भर जाता है, तो दो मैं बनाती हूँ बस। तो यहाँ पे मेरी इडली थोड़ी सी कसर थी, मैंने वो डाल के देखा था। तो अब हमारी इडली बन गई है, तो मैंने इनको गैस को बंद कर दिया है और इडलियों को निकाल लिया है। इसको ठंडा होने के बाद मैं इसमें से अलग करूँगी, नहीं तो चिपकेंगी ये। तो इसको हम ठंडा होने देते हैं। तो यहाँ हमारी ये ठंडी हो गई है, तो देखिए कितनी आसानी से निकल भी आई है ये। और इसको धीरे धीरे चम्मच की सहायता से साइड साइड इसका छुड़ा करके हम इसको अलग कर लेंगे।
ये देखिए कितनी एकदम अच्छी इडली बनी है, जाली है ना, देख रहे हो ना एकदम, इसमें जाली जाली सी दिख रही है और बहुत सॉफ्ट और बहुत ही अच्छी बनी है इडली, सच में अच्छी बनी थी बहुत ज़्यादा। ये देखिए कितना मतलब आप देख रहे होंगे एकदम फूल गई है अच्छे से। तो इडली का बैटर बस यही है, ध्यान रखने की बात है कि ज़्यादा पतला रखना नहीं है और जो हम बिल्कुल बनाते टाइम में ही हम इसमें इनो डालना है। तो ये मैं तोड़ के दिखा रही हूँ आपको, देखिए कितनी अच्छी सॉफ्ट बनी है, एकदम बिखरी बिखरी ऐसे लग रहा है एकदम चावल की बनी है। तो बस यहाँ पे मैं सबसे पहले तो फिर दो मतलब उनको खिला करके मैं दोबारा इसी में डाल दे रही हूँ रखने के लिए, बनाने के लिए इडलियों को। तो यहाँ पे मैंने बना रख दिया है और ये देखिए मैंने दोबारा भी चढ़ा दिया है इडली को। तब तक मैं अपने बच्चों को देती हूँ क्योंकि वो बच्चों को तो बहुत पसंद होती हैं चीज़ें और हल्ला मचाते हैं फिर तो। यहाँ मैंने लगा ली है प्लेट अपने बच्चों के लिए। सबसे पहले पहले तो मैंने भोग के लिए निकाला था, तो मैंने सांभर का भोग तो नहीं लगाया था क्योंकि उसमें प्याज था, चटनी और इडली का भोग लगा दिया था। तो बस ये देखिए प्लेट लग चुकी है, आप लोग भी खा लीजिए। और कैसी लगी मतलब मेरी रेसिपी आप लोगों को तो प्लीज़ मेरे साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं अपने बेटों के लिए लेके जा रही हूँ ये, और आप लोग भी खा लीजिए। मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना कैसा लगा और क्या चीज़ आप इसको मैं कमी लगी, आप किस तरह से बनाते हैं, आप भी मुझे अपनी राय दे सकते हो, आप कुछ इसमें एक्स्ट्रा या करते हैं।
चलो सबसे पहले मेरा भोग लग गया।
<laughs>
हरे कृष्णा शकल शकल दिखाइए अपनी।
कैसा बना है?
आपके हाथों में आलू नहीं जादू है।
क्या
आपके हाथों में आलू नहीं है जादू है।
जादू है?
आलू नहीं है।
अच्छा, कैसी लग रही है बेटा?
बेकार का विलोम शब्द क्या होगा?
<laughs> बेकार का विलोम शब्द।
हम्म हम्म
अच्छा, हम्म, चलो अच्छी बनी है ना, तो सब लोगों को खिला तो दे अब।
हम्म। आप लोग भी खा लो, लो सांभर भी खा लो, अभी देता हूँ।
इतनी सी।
<laughs> चलो ठीक है।
आप लोगों का मैं खा लूँ?
<laughs> तो वो मैंने बनाने रख के गई थी ना, तो मैंने फिर से उनको देख रही हूँ चेक करके कि बन गई हैं। तो यहाँ पे ये इडली भी बन गई थी तब तक मेरी, मैं अपने बच्चों को दे के आई थी। तो कृष्णा ने नहीं खाई थी अभी, वो पढ़ रहा था, वो बोला मम्मा मैं अभी नहीं खाऊंगा, तो अभी मैं राघव को ही दे के आई हूँ बस। तो चलिए, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे और मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट में ज़रूर कीजिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, क्योंकि आज मैं बहुत लेट हो गई हूँ और वीडियो को यहीं से एंड कर रही हूँ। बुरा ना मानिएगा, गुड नाइट।